नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका आपने YouTube channel info academy में। आज मैं फिर से हाजिर हुआ हूं आपके सामने एक नई वीडियो लेकर। आज हम जानेंगे भारत के ओलंपिक में पदक जीतने वाले खिलाड़ियों के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। ओलंपिक हर चार साल में खेला जाने वाला एक मेगा इवेंट है। इसकी शुरुआत एक हजार आठ सौ छियानवे ईस्वी से हुई, मगर भारत इस इवेंट से उन्नीसवीं ईस्वी में जुड़ा। आइए जानते हैं ओलंपिक खेलों में भारतीय पदकों के बारे में। भारत ने ओलंपिक में कुल 35 पदक जीते हैं, जिसमें से 10 स्वर्ण पदक, 9 रजत पदक और 16 कांस्य पदक जीते हैं। इनमें से 8 गोल्ड मेडल राष्ट्रीय खेल हॉकी से मिले हैं। कृपया आप सभी मेडल विजेताओं के विषय में याद कर लीजिए ताकि एग्जाम में आपके खेल प्रश्नों में पूरे नंबर आए। पहले हम जानते हैं हाल ही में संपन्न हुए 2020 के टोक्यो ओलंपिक में किस किस भारतीय खिलाड़ी ने पदक जीते हैं। पहली खिलाड़ी है वेटलिफ्टर मीराबाई चानू। मणिपुर की वेटलिफ्टर मीराबाई चानू ने टोक्यो ओलंपिक में भारत के लिए सिल्वर मेडल जीता। उन्होंने महिलाओं के उनचास किलोग्राम में 202 किलोग्राम भार उठाकर सिल्वर मेडल अपने नाम किया। दूसरी खिलाड़ी है बॉक्सर लवलीना बोरगोहेन। भारत की स्टार मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन को महिला वेल्टरवेट वर्ग उनहत्तर किलोग्राम में बॉक्सिंग प्रतियोगिता में टोक्यो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीता। अगली खिलाड़ी है शटलर PV Sindhu. सिंधु ने साल 2020 के टोक्यो ओलंपिक में महिला बैडमिंटन के सिंगल्स का ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया। यह उनका ओलंपिक में रिकॉर्ड दूसरा मेडल रहा। नेक्स्ट प्लेयर है पहलवान रवि दहिया। भारत के पहलवान रवि कुमार दहिया को टोक्यो ओलंपिक में पुरुष फ्रीस्टाइल सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में रजत पदक मिला। अगले खिलाड़ी हैं पहलवान बजरंग पुनिया। पुनिया ने टोक्यो ओलंपिक में पुरुषों के फ्रीस्टाइल पैंसठ किलो वर्ग कुश्ती स्पर्धा का ब्रॉन्ज मेडल जीतते हुए इतिहास रच दिया। उन्होंने कजाकिस्तान के डाउलेट नियाजबेकोव को आठ शून्य से एक तरफा हराया। नेक्स्ट खिलाड़ी है javelin throw athlete Neeraj Chopra. भाला फेंक एथलीट neeraj Chopra ने टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रच दिया है। वह देश के लिए व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने वाले दूसरे खिलाड़ी और पहले एथलीट है। उन्होंने सतासी दशमलव अट्ठावन मीटर की दूरी का भाला फेंककर गोल्ड मेडल अपने नाम किया। तो दोस्तों, यह तो थे ओलंपिक 2020 के पदक विजेता। आइए अब जान लेते हैं भारत के ओलंपिक में शुरुआत से, से लेकर आज तक के प्रदर्शन को।
नॉर्मन पिचार्ड 1900 के पेरिस ओलंपिक में नॉर्मन पिचार्ड ने ब्रिटिश शासन वाले भारत के लिए पुरुषों की 200 मीटर तथा 200 मीटर बाधा दौड़ में रजत पदक जीता था। पिचार्ड ब्रिटिश शासन के नुमाइंदे थे। इसी कारण ओलंपिक इतिहासकार पिचार्ड के प्रदर्शन को भारत के पदकों में शामिल नहीं करते। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति अर्थात आईओसी द्वारा गठित कमेटी पिचार्ड द्वारा जीते गए पदकों को भारत की झोली में मानता है। अगले हैं के डी जाधव। इनका पूरा नाम खशाबा दादा साहेब जाधव था। जाधव ने उन्नीस सौ बावन वेन्यू हेलसिंकी में आयोजित ओलंपिक में कुश्ती प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीता। अगले ओलंपिक पदक विजेता है लिएंडर पेस। लिएंडर पेस ने उन्नीस सौ छियानवे में अटलांटा में आयोजित पुरुष एकल में टेनिस में कांस्य पदक जीता। अगले ओलंपिक पदक विजेता है कर्णम मल्लेश्वरी। मल्लेश्वरी ने साल 2000 के सिडनी में आयोजित ओलंपिक में उनातर किलोग्राम भार में महिला वर्ग में कांस्य पदक जीता। अगले ओलंपिक पदक विजेता है राज्यवर्धन सिंह राठौड़। राज्यवर्धन सिंह ने सन 2004 के एथेंस ओलंपिक में शूटिंग की डबल ट्रैप स्पर्धा में सिल्वर मेडल जीता। अगले ओलंपिक पदक विजेता है अभिनव बिंद्रा। अभिनव बिंद्रा ने सन 2008 के बीजिंग में आयोजित ओलंपिक में 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। अगले ओलंपिक पदक विजेता है सुशील कुमार पहलवान। सुशील कुमार ने दो बार ओलंपिक में पदक जीते हैं। उन्होंने यह पदक कुश्ती स्पर्धा में छियासठ किलोग्राम वर्ग भार में जीते। पहला कांस्य पदक सन 2008 के बीजिंग ओलंपिक में और दूसरा रजत पदक सन 2012 के लंदन ओलंपिक में जीता। अगले ओलंपिक पदक विजेता है विजेंद्र सिंह। विजेंद्र सिंह ने सन 2008 के बीजिंग ओलंपिक में बॉक्सिंग स्पर्धा में कांस्य पदक जीता। अगले ओलंपिक पदक विजेता है विजय कुमार। विजय कुमार ने सन 2012 के लंदन ओलंपिक में men's 25 metre rapid fire pistol shooting स्पर्धा में सिल्वर मेडल जीता। अगले ओलंपिक पदक विजेता है योगेश्वर दत्त। योगेश्वर दत्त ने सन 2012 के लंदन ओलंपिक में 7 किलोग्राम वर्ग कुश्ती स्पर्धा में कांस्य पदक जीता। अगले ओलंपिक पदक विजेता है मैरी कॉम। मैरी कॉम ने सन 2012 के लंदन ओलंपिक में विमेंस फ्लाइट वेट में बॉक्सिंग स्पर्धा में कांस्य पदक जीता। अगले ओलंपिक पदक विजेता है साइना नेहवाल। साइना नेहवाल ने सन 2012 के लंदन ओलंपिक में बैडमिंटन वुमेन्स सिंगल स्पर्धा में ब्रॉन्ज मेडल जीता। अगले ओलंपिक पदक विजेता है गगन नारंग। गगन नारंग सन 2012 के लंदन ओलंपिक में shooting men's 10 metre air rifle स्पर्धा में ब्रॉन्ज मेडल जीता। अगले ओलंपिक पदक विजेता है साक्षी मलिक। साक्षी मलिक ने, ने सन 2016 के रियो डी जेनेरियो में आयोजित ओलंपिक में विमेंस कुश्ती स्पर्धा में कांस्य पदक जीता। अगले ओलंपिक पदक विजेता है PV Sindhu. PV Sindhu ने सन 2016 के रियो डी जेनेरियो में आयोजित बैडमिंटन वुमेन सिंगल स्पर्धा में सिल्वर मेडल जीता। आइए अब जान लेते हैं ओलंपिक में भारतीय हॉकी के प्रदर्शन को। ओलंपिक में भारतीय राष्ट्रीय खेल हॉकी ने कुल 12 पदक जीते हैं, जिसमें 8 गोल्ड, एक सिल्वर और 3 ब्रॉन्ज मेडल भारत की झोली में डाले हैं। आइए जान लेते हैं कि किस ओलंपिक में कौन सा मेडल मिला। पहला पदक सन 1928 में एम्स्टर्डम नीदरलैंड्स के ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता। दूसरा सन 1932 में लॉस एंजलिस ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता। तीसरा पदक सन 1936 बर्लिन ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता। अगला पदक सन 1948 के लंदन ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता। अगला पदक सन उन्नीस सौ बावन के हेलसिंकी ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता। नेक्स्ट मेडल सन 1956 के मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में आयोजित ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता। अगला पदक सन 1907 के रोम ओलंपिक में रजत पदक जीता। अगला पदक सन 1964 के टोक्यो ओलंपिक में फिर से स्वर्ण पदक जीता। अगला पदक सन 1968 में आयोजित मैक्सिको सिटी ओलंपिक में कांस्य पदक जीता। अगला पदक सन 1900 के म्यूनिख जर ओलंपिक में कांस्य पदक जीता। और अगला पदक सन 1980 में मॉस्को सोवियत रूस ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता। और हाल ही में आयोजित 2020 के टोक्यो ओलंपिक में पुरुष हॉकी टीम ने जर्मनी को 5-4 से हराकर ऐतिहासिक ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया। 1980 के बाद यह पहला मौका था जब भारत ने हॉकी में मेडल जीता है। तो दोस्तों, यह तो थी भारत के ओलंपिक में जीते खिलाड़ियों से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी प्रकार की ज्ञानवर्धक जानकारी हेतु हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं बहुत जल्दी आपके सामने हाजिर होऊंगा एक नई वीडियो लेकर। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अंत में खुश रहिए और अपने आसपास सफाई रखिए। जय हिंद, जय भारत। नमस्ते दोस्तों।